ससी कल दोस्तों जिद्धा अपनों पता हिए पॉलटी दे कोशिशन बहुत पेपरां दोच होंदे आप आज Most Important टेड एंडिया, उक फिया ब्रिटिश पर्लेमेंट ने केड़ा एक्टर लियां जिन्दे तुरू East India Company उब्स खतम करने से इंडिया तरे यस्ट इंडिया कंप्डिया खतिक एंड गिंर हथा 2-3 आपने तो कई बार पोछ लेंद्या चार्टर एक्ट केड़ा किनने वेच आया चार्टर पहला आया तियगा सटी that 2735 पहला चाट्र एक्ट फिर ओया 813 तेविच्छ दूज्ज्ज चर्टर एक्ट दूज्ज्ज चाट्र आक्ट नो बाद pensa 513 711 फिला इस्ट रो डूर मेंश्मिदमिश 713 त्ष डूपन्य стр जांतर ह् ओれ póote जा गया बिटीछ न आप सारी इस्ट इंडिया कंपनी नुख़दां करके आपने kोल पारलैमेंटर लेली पारलैमेंटरि सारी प debout अपने कोल लेली ठीक है दूस्तोत् ता फिर उस्तो बाद इन रहते ट चार्टर अक्ड दे वेच्वी भी सालांदा डिफ्रेंस है शाला इस सारे डिफारेण सिर्ण्यों ध्युक्रण बंफ्रि किसी की भी तुसी डिसकस कार सकते हो बजट नू तक पारले लेजिसलिटिव कॉंसल इंडियन कॉंसल एक्ट उन्ठारा सो पन्न में एंदा सही आंसर हा बी आंसर इस्तेब्लिशम्त ओस स्प्रीम कोट आघ दे लिंए कथे डिडिटरो उन्सर के इक्टी आप आसा रहे लू पता है के सब्रींग कोट कलकत्ता दे बेच जैं। थीगे दोस्तों तद केड़े आक्ट दे थे थूब ने ता आपा एंफे तुझी बार बार कोश रिपीट करना नाम बोल नार नाल बोलना था तान्नों एक नाम पोछ जल्दी आद हो जुगा सर अलीजा एंफे कि नेक्स्ट कोशन बार देख दें ओक अंदे ना विच्छो केडी स्टेटमेंट करेक्टर इस्टेबिश्मेंट ऑफ दा सप्रीम कोट दी ओके ने सप्रीम कोट एड कलकत्ता वोस एस्टैबलिश्ट बाइड रागुल एक्ट सारा सो तरत्तर होन पिछले कोशन चाहा पादे सप्रीम कोट कलकत्ता देवेच एक और लाइन बिल्कुल पहली स्टेटमेंट बिल्कुल सही है हुन दूज्जी स्टेटमेंट देखो किते में तनुदस्तिया भी ए बंदा सीगा चीफ जेस्टिस ऑफ कोट ता फिर एक स्टेटमेंट हुन देख गल्त त्या तुशी पहला चीफ जेस्टिस ऑफ कोट कौन सी गा सर अलीजा एंफे ता इन्दा कुरेक्ट आंसर हैगा ए अगले कोशन मल देख देया ओक एंदे इन्ना विच्छों केड़ा एक्टा जिनने फैडरल कोट इंडिया दे ग्रियेट किता फैडरल कोट इंडिया दे विच क्रियेट क अगे उनिसो सैंति अगरे चीक है एक अक्तूब पर नाल डेट भी जरूर याद रखनी है एक अक्तूब पर ते केड़े एक्ट दे थे त्रू अपपा कुछ न ये गाल काने केड़े एक्ट दे थे थूँ तव है गया है उन्नीसो पैन्ती गोवर्मेंट ओफ इंडिया एक देतरू जी कर जी फेडरल कोट ऑफ इंडिया वस एस्टेबलीश इन विच्च ओफ यर होने में दस केट हैं 1970 ता तुझी कन्फूज नी होना एक्ट ते अस्टेबलीश दा इयर इस्टेबलीश एर हैगा 1970 एक अक्तूबर 1970 ते जे गाल कारलान केड़े एक्ट दे थ्रू ता सिगा गोवर्मेंट ओफ इंडिया एक्ट नाइन्टी थर्टी फाइव होना आ कोशन बहुत वार आया कोशन विप्रां देवेचे बहुत सारे विपर आज इना देवेचे कोशन पुच्चा गया वार वार रेपीट होंदा है होना आप सारे नूँ पता है तुसी ना कोशिश कर रहा है करो इना नूँ मैच करन दी ओके इंदेव इस्टैबलिश्मेंट ओफ सप्रीम कोट सोड़ी थे आगया ओक इंदेव इस्टैबलिश्मेंट स्प्रीम कोट दी कदो ही 1744 देवेचे मतला होना ब इस्टैबलिश्मेंट ओफ बॉर्ड ओफ कंट्रोल इस्टैबलिश्मेंट कदो ही पिट्स इंडिया एक्ट 1744 देवेचे ठीक है ओन एदा आगया दो थीक है ओस्तों बाद केंदे प्रमीशन टू इंग्लिश मिशिनरी तू वर्क इन इंडिया ओन इंग्लिश मिशिनरी न एक्ट 1813 देवेचे होन सीधा आगया थेन ठीक है जी ओस्तों बाद रहेगी एक ओपोइंट्मेंट ओफ लो मेंबर गवर्न जनरल कॉंसल दाव वह बने 1830 देवेचे ठीक है होन इत्वेको सीधा थेन थेन बाकिया दुन्नों सीधा दी रिमूव हं दिया ठीक है तहां रहे अल्ले दांसर सीधा दो